दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा के अंदर कई ऐसे बड़े नेता हुए, कई बड़े ऐसे नाम हुए जो सीएम वेटिंग रहे। हरियाणा के अंदर कई ऐसे नाम आप गिन सकते हैं कि जिनको एक मलाल रहता है कि वो मुख्यमंत्री नहीं बन पाए। हरियाणा के अंदर चाहे वो भारतीय जनता पार्टी में हो, चाहे वो कांग्रेस के अंदर हो, ऐसे नेताओं की एक बड़ी कतार है जिन लोगों को लगता था कि वे भी मुख्यमंत्री बन सकते हैं, लेकिन कहते हैं कि दिल के अरमान उनके दिल में ही रह गए। अगर ऐसे नेताओं की आप फेरहिस्त देखें तो आप कांग्रेस में देख सकते हैं बांगर चौधरी, चौधरी वीरेंद्र सिंह डूमर खां। आप देख सकते हैं कुमारी सैलजा का नाम कि उनके मन में भी अरमान थे कि मुख्यमंत्री बनेंगी। आप देख सकते हैं कि इसके अंदर जो कांग्रेस पार्टी के जो अंदर जो और प्रमुख नाम हो सकते हैं, अशोक तंवर जो छोड़ करके चले गए थे वापस कांग्रेस में आ गए। हालांकि कुमारी सैलजा और अशोक तंवर अभी उम्र के उस पड़ाव पर नहीं है कि जिसमें वो सोच ना सके भविष्य में मुख्यमंत्री बनने का। लेकिन कई नेता ऐसे भी हैं जिनके मन में ये मलाल हमेशा रहेगा कि मुख्यमंत्री की कुर्सी उनके पास आते आते दूर चली गई। चौधरी बीरेंद्र सिंह डूमर खां तो कई बार अपनी बा-, इस बात को ट्रेजेडी किंग के रूप से जाने जाते हैं और कई बार कह चुके हैं। अगर भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की बात करें तो पंडित रामविलास शर्मा वेटिंग सीएम, 1996 के दौरान में जब सरकार चौधरी बंसीलाल की थी, हरियाणा विकास पार्टी के गठबंधन की और भाजपा के गठबंधन की सरकार थी, राजनीतिक लोग चर्चा किया करते हैं कि किसी ज्योतिषी ने पंडित जी से कह दिया था कि आप मुख्यमंत्री बन सकते हैं, और वहां से शुरू हो गया था सरकार को पलटने का दौर। चौधरी बंसीलाल की सरकार तो गिरी, लेकिन पंडित जी का नंबर नहीं लगा, पंडित रामविलास शर्मा का नंबर नहीं आया। 2014 का चुनाव जब भारतीय जनता पार्टी हरियाणा के अंदर पहली बार पूर्ण बहुमत के साथ सत्ता में आई, सरकार में आई, पंडित रामविलास शर्मा को बड़ा लगता था क्योंकि अध्यक्ष वो थे, हरियाणा भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष थे, उनको लगता था कि मुख्यमंत्री पर नंबर उनका लगेगा, लेकिन मुख्यमंत्री बने मनोहर लाल। आपको बड़ी एक इंटरेस्टेड बात बताऊं, एक मेरे मित्र हैं, मुझे बता रहे थे कि एक समय वो भी था कि जब मनोहर लाल इस बात से हताश हो गए थे। पंडित रामविलास शर्मा जब भारतीय जनता पार्टी के 2014 से पहले यानी कि 13 के दौरान जब प्रदेश अध्यक्ष बने थे, उस समय दौड़ में मनोहर लाल खट्टर भी थे। मनोहर लाल खट्टर पार्टी के संगठन मंत्री पहले रह चुके थे। भारतीय जनता पार्टी में जब राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से उन्होंने एंट्री की थी तो चाहे चौधरी बंसीलाल की सरकार बनाने और बिगाड़ने का खेल हो, मनोहर लाल एक मेन लीड में थे। लेकिन जब मनोहर लाल भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष नहीं बन पाए थे तो उनकी टीस थी, और कुछ मेरे परिचित बताते हैं जो मोहन, मनोहर लाल जी को भी नज़दीक उनके पॉलिटिकल करियर को देखा है कि उससे मनोहर लाल जी हताश थे और सोचते थे कि क्या राजनीति से संन्यास ले लूं। खैर, मैं आपसे बात कर रहा हूं वो नेताओं की जो मुख्यमंत्री नहीं बन पाए।
रामविलास शर्मा एक पहला नाम और अब दूसरा नाम भारतीय जनता पार्टी का बड़ा। हालांकि मुख्यमंत्री बनने की दौड़ में कैप्टन अभिमन्यु भी थे, मुख्यमंत्री बनने की दौड़ में ओम प्रकाश धनखड़ भी थे, मुख्यमंत्री बनने की दौड़ में अनिल विज भी थे। अनिल विज तो लगातार कहते रहे और अब भी कह रहे थे, पिछले दिनों भी कह रहे थे कि मुख्यमंत्री पद का मैं दावेदार हूं, सातवीं बार विधायक बना हूं। कल तो ये कह रहे थे कि आठवीं बार के विधायक की भी तैयारी शुरू कर दी है। खैर, एक और बड़े नेता मुख्यमंत्री पद के दावेदार तो वो भी रहे, कांग्रेस के अंदर रहे तो वहां भी मुख्यमंत्री पद के दावेदार थे, कुर्सी मिली नहीं सीएम की। चौधरी भजन लाल से, फिर उसके बाद में भूपेंद्र सिंह हुड्डा से, दोनों से उनकी तनातनी रही। उसके बाद में वो आ गए भारतीय जनता पार्टी में। भारतीय जनता पार्टी में आ गए तो मनोहर लाल मुख्यमंत्री बने, तब भी तनातनी उनकी रही, लगता था कि मैं सबसे प्रबल दावेदार हूं। और जब नायब सिंह सैनी बने तो उनको और ज़्यादा लगा कि मैं प्रबल दावेदार था। अब जब 2024 की बात है, दावा है उनका कि उन्होंने अपने 10 विधायकों में से अहीरवाल में 8 विधायक चुनवा कर दिए हैं। मैं बात कर रहा हूं आपसे rao inderjit singh की। राजा साहब छठी बार के सांसद, 3 बार सांसद बने वो कांग्रेस में और 3 बार सांसद बने भारतीय जनता पार्टी में। rao inderjit singh अभी कह रहे थे 3 दिन पहले, एक तो उन्होंने पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर पर तंज कसे थे, आपको मैंने वो वीडियो शेयर किया था, आप देख सकते हैं इसमें जाकर के। उसमें वो कह रहे थे कि खट्टर साहब ने हमारे इलाके में कई नेता बना दिए। और उसके बाद में वो कह रहे थे कि दक्षिण हरियाणा की तरफ पार्टी को ध्यान देना चाहिए। कह रहे थे कि 2014, 2019, 2024, 2014 के अंदर 11 के 11 विधायक दिए, 2019 के चुनाव में 8 विधायक दिए और अब 2014 में 10 विधायक दिए। rao inderjit singh कह रहे थे कि भारतीय जनता पार्टी की आला कमान को देखना चाहिए और दक्षिण हरियाणा को उनका हक मिलना चाहिए, यानी कि उन्हें मुख्यमंत्री बनाया जाना चाहिए। rao inderjit singh के पिताजी राव वीरेंद्र सिंह वो हरियाणा के मुख्यमंत्री रहे थे। rao inderjit singh के मन में ये अरमान थे कि मुख्यमंत्री तो वो भी बने। 2014 और 2019 दो चुनाव तो उनके लिए बड़ी समस्या ये भी रही कि खुद तो सांसद थे, मोदी सरकार के अंदर वजीर बने, मोदी पार्ट 1 पार्ट 2 दोनों में वजीर थे और अब मोदी पार्ट 3 में वजीर हैं, स्वतंत्र प्रभार के साथ राज्य मंत्री हैं। rao inderjit singh की 2014 और 2019 में ये पीड़ा भी रही कि उनकी बेटी को टिकट नहीं मिला। अब की बार बेटी को टिकट मिला, आरती राव को टिकट तो मिला अटेली से, लेकिन आरती राव जिस प्रकार चुनावी समर में जूझी, चुनाव तो जीत गई अंतिम राउंड आते आते, लेकिन जिस प्रकार से अतर लाल जी ने उनके पसीने छुड़ाए रखे राव साहब के, वो भी चर्चा का विषय रहा। rao inderjit singh के मन में अभी बात चल रही थी कि मुख्यमंत्री पद पर दावेदारी तो उनकी है। सोशल मीडिया पर आप देख सकते हैं rao inderjit singh के समर्थक लिख रहे थे इतना ही नहीं, खाली लिख नहीं रहे थे, गणित भी तैयार कर रहे थे, ऐसी केमिस्ट्री बिठा रहे थे जिससे सत्ता का मैथमेटिक्स तय हो जाए। एक उनके समर्थक आप देखें Facebook पर लिख रहे थे सोशल मीडिया पर कि सैंतीस विधायक कांग्रेस के, लिख रहे थे आठ विधायक राव इंद्रजीत सिंह समर्थक, दो इनेलो के और एक निर्दलीय। अब पता नहीं ये इनेलो वाली और निर्दलीय वाली गिनती कैसी थी, क्योंकि निर्दलीय तो पहले ही जा चुके तीनों भारतीय जनता पार्टी के फेवर में, और तीनों जो विधायक बने, राजेश जून का संभवतः वो नाम लिखते होंगे, लेकिन इंडियन नेशनल लोकदल के दोनों विधायक तो लगता नहीं कि वो कांग्रेस के साथ हो सकते हैं। खैर, बात चल रही थी rao inderjit singh की, तो वो जो उनके समर्थक ये गणित बिठा रहे थे कि इस प्रकार से 48 विधायक हो जाएंगे, सैंतीस कांग्रेस के, आठ rao inderjit singh समर्थक, दो इंडियन नेशनल लोकदल और एक इंडिपेंडेंट, 48 विधायक rao inderjit singh मुख्यमंत्री। लेकिन लगता है rao inderjit singh ने खुद समझ लिया है कि कोई फायदा नहीं ऐसी बातों का। आपको बताता चलूं कि भारतीय जनता पार्टी ने ये जो चुनाव लड़ा 2024 का, देश के गृह मंत्री अमित शाह ने नायब सिंह सैनी, जो चुनाव से पहले, लोकसभा चुनाव से पहले हरियाणा के मुख्यमंत्री बनाए गए, जिनके चेहरे पर हरियाणा का विधानसभा का चुनाव लड़ा गया। और आपको ध्यान होगा कि पंचकुला के अंदर वो कार्यक्रम हो रहा था जिसमें अमित शाह डिक्लेयर कर गए थे कि नायब सिंह सैनी हमारे नेता होंगे, उनके नेतृत्व में चुनाव लड़ा जाएगा। बात चल पड़ी, चुनाव हो गया, चुनाव में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन गई। लेकिन इसके बीच में बयान आने शुरू हुए, जो बयानवीर, चाहे वो rao inderjit singh और अनिल विज, rao inderjit singh का दावा तो उनके समर्थकों, सहयोगियों, शुभचिंतकों ने, मैंने आपको बताया कि सोशल मीडिया पर कई पोस्ट वायरल हुई, और जो मैं आपको बता रहा हूं कि शायद rao inderjit singh समझ चुके हैं कि अब कोई फायदा नहीं। राजनीतिक सूत्र बता रहे हैं कि सीएम वेटिंग रहते रहते rao inderjit singh अब इस ताने बाने में जुड़े हुए हैं कि किस प्रकार से उनकी बेटी को अगर कोई डिप्टी सीएम का जुगाड़ लग जाए आरती राव के लिए, और या उनको अच्छी कैबिनेट रैंक मिल जाए। भारतीय जनता पार्टी के अंदर राजनीति में परिवारवाद का तीखा विरोध होता है। अगर कुछ विकल्प छोड़े जाएं या कुछ ऐसे विशेष मौके हों जिनमें कि भारतीय जनता पार्टी ने अपने नेताओं, जो उनके सांसद हों, जो उनके बड़े नेता हों, उनके परिवारजनों को टिकट दिया हो, इसके अलावा बहुत कम ऐसी बातें मिलती हैं कि राजनीति में परिवारवाद को बढ़ावा दिया गया हो। इवन ठाकुर राजनाथ सिंह, जिनके बेटे विधायक हैं उत्तर प्रदेश से, वो मंत्री नहीं बने, उनको मंत्री नहीं बनाया गया।
अब इधर rao inderjit singh अपनी बेटी के लिए लॉबिंग में जो राजनीतिक लोग राजनीतिक लोग जो गणित किया करते हैं, गणित लगाते हैं, उसमें लगा रहे हैं कि अब rao inderjit singh मुख्यमंत्री तो बनने की दौड़ में है नहीं, शायद मुख्यमंत्री की बात तो बनेगी नहीं, तो इस स्थिति में क्या वो अपनी बेटी के लिए डिप्टी सीएम की लॉबिंग करेंगे या वो कैबिनेट रैंक चाहेंगे? और या फिर इसके अलावा क्या फिर एक बात और रहेगी कि rao inderjit singh सोच लें कि पार्टी के किसी नेता या कार्यकर्ता को आगे किया जाए। ये इस समय खासकर चर्चा का विषय है क्योंकि हरियाणा के अंदर सरकार बननी है। 15 अक्टूबर को संभवतः नायब सिंह सैनी हरियाणा के मुख्यमंत्री पद की शपथ लेने जा रहे हैं। डेट भी लगभग फिक्स है और नाम भी लगभग फिक्स है, सिर्फ फॉर्मेलिटी है, औपचारिकता है जो होने पर बाकी है। प्रधानमंत्री मोदी सहित तमाम कई राज्यों के मुख्यमंत्री और कई केंद्र के मंत्री, कई बड़े नेता, क्योंकि हैट्रिक का एक बड़ा उत्सव करने की प्लानिंग है भारतीय जनता पार्टी की पंचकुला में। इसलिए मैं बता रहा था आपको कि मुख्यमंत्री का चेहरा तो तय है, तो बाकी उनकी कैबिनेट में कौन-कौन लोग हैं, इस पर मंथन चिंतन बहुत जोरों से चल रहा है। आपको यह एक बात जरूर जोड़ूंगा कि rao inderjit singh के लिए चाहे 2014 का रहा चाहे 2019 का रहा, उनको एक कैबिनेट रैंक का मंत्री और एक एमओएस यानी कि मिनिस्टर ऑफ स्टेट राज्य मंत्री, ये दो मंत्रालय अहीरवाल के नाम पर और rao inderjit singh के समर्थकों को मिलते रहे। इस चुनाव सरकार में क्या होगा? नायब सिंह सैनी की सरकार, बीजेपी की हैट्रिक सरकार और नायब सिंह का जो दूसरा उनको कार्यकाल मिलने जा रहा है, पहला अल्पकालीन कार्यकाल और अब दूसरा कार्यकाल कितना बड़ा होगा क्योंकि अभी शुरुआत है। इस सरकार के अंदर rao inderjit singh को कितनी बड़ी अहमियत मिलेगी, rao inderjit singh के कहने से कितने लोग बनेंगे, क्या rao inderjit singh अपनी बेटी को बनवाना चाहेंगे और या फिर वो अपने समर्थकों को एडजस्ट करेंगे? ये कई सवाल हैं, सवालों के जवाब आपके पास भी हैं। कमेंट्स बॉक्स में आप जरूर बताएं कि क्या rao inderjit singh अपनी बेटी के लिए लॉबिंग करेंगे और या फिर किसी अन्य नेता और कार्यकर्ता के लिए। आपको क्या लगता है कि क्या rao inderjit singh को अपनी बेटी जो पहली बार विधायक बनी है उन्हीं के लिए लॉबिंग करनी चाहिए और या फिर अपने किसी समर्थक नेता को और आगे बढ़ाना चाहिए? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।